लॉर्ड बुद्धा ने कहा है the only thing that is permanent in this universe is change. सिर्फ परिवर्तन ही एक ऐसी चीज़ है, चेंज ही ऐसी चीज़ है जो कि परमानेंट है इस यूनिवर्स में। वही बात हमारे रॉक्स के ऊपर भी लागू होती है। कोई भी रॉक हमेशा एक जैसा नहीं रहता, उसका फॉर्म चेंज होता रहता है। हमने इस चैप्टर में तीन रॉक्स के बारे में पढ़ा, क्लासिफिकेशन जो था तीन रॉक्स थे, igneous rocks, sedimentary rocks, metamorphic rocks. हमने ये भी पढ़ा कि ये तीनों रॉक कैसे बन-, कैसे बनते हैं, लेकिन ये तीनों रॉक्स हमेशा एक जैसे नहीं रहते। मतलब उनका कैरेक्टर, उनकी, अ, जो फिज-, अ, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है, केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो चेंज होती रहती है। जैसे कि इग्नियस रॉक सेडिमेंट्री या मेटामॉर्फिक रॉक से बदल सकता है। In fact igneous rock igneous rocks में भी चेंज हो सकता है, दूसरे इग्नियस रॉक्स में। सेडिमेंट्री रॉक्स से दूसरे मेटामॉर्फिक या इग्नियस रॉक्स में चेंज हो सकता है, और सेडिमेंट्री रॉक में भी चेंज हो सकता है दूसरे। कैसे, ये हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसी तरीके से मेटामॉर्फिक रॉक जो है वो इग्नियस में भी चेंज हो सकता है उसका फॉर्म, और सेडिमेंट्री में भी चेंज हो सकता है। मेटामॉर्फिक रॉक में भी चेंज, किसी और दोबारा मेटामॉर्फोज भी हो सकता है वो, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, बताऊंगा अभी कैसे होगा, ठीक है। लेकिन एक जैसा कभी नहीं रहेगा, वो हमेशा चेंज होते रहते हैं। यही बात हमें इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, रॉक साइकिल, जिसमें कि हमें पढ़ना है, चैप्टर 5 है mineral and rock, and this is Ankur Kaushik and you are welcome on our channel UPSC accessible. ठीक है, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Rocks do not remain in their original form for long. Rocks जो है वो अपनी ओरिजिनल फॉर्म में, ओरिजिनल फॉर्म मतलब का मतलब जिसमें वो अभी है, ठीक है। सपोज कीजिए प्रेजेंट में है कोई इग्नियस रॉक है, सबसे पहले रॉक की स्टार्टिंग कहां से हुई होगी? ऑब्वियसली बात है लावा निकला होगा, लावा निकला होगा अर्थ के बाहर से, लावा ठंडा हुआ और ठंडा होने के बाद इग्नियस रॉक बना। अब इग्नियस रॉक बनने के भी दो तरीके हैं, वो क्रस्ट के ऊपर भी ठंडा हो सकता है, क्रस्ट के नीचे भी ठंडा हो सकता है, हम वहाँ पढ़ चुके हैं, ठीक है। जिस भी तरीके से बना वो बन गया। बनने के बाद अब वो हमेशा वैसा ही नहीं रहेगा, वो सेडिमेंट्री रॉक में भी कन्वर्ट हो सकता है और वो मेटामॉर्फिक रॉक में भी कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है। यहां तक समझ आ गया? चलिए मान लीजिए सेडिमेंट्री रॉक में कन्वर्ट हो गया, तो इस टाइम जो उसकी प्रेजेंट में स्टेट है वो सेडिमेंट्री है, ठीक है। अब वो हमेशा सेडिमेंट्री भी नहीं रहेगा, अब वो फिर दोबारा किसी भी रॉक में कन्वर्ट हो सकता है, फिर दोबारा रॉक साइकिल स्टार्ट हो जाएगी। अब वो इग्नियस में भी कन्वर्ट हो सकता है, मेटामॉर्फिक में भी कन्वर्ट हो सकता है और दोबारा से किसी और सेडिमेंट्री रॉक में भी कन्वर्ट हो सकता है। कैसे, ये मैं बताऊंगा।
Sedimentary rock metamorphic rock या इग्नियस रॉक में कैसे कन्वर्ट होगा ये तो हम पढ़ ही चुके हैं, अभी भी दोबारा बताऊंगा। और सेडिमेंट्री रॉक दोबारा सेडिमेंट्री रॉक में कैसे कन्वर्ट हो जाएगा ये भी मैं बताने वाला हूँ। उसी तरीके से सपोज कीजिए कोई मेटामॉर्फिक रॉक है, वो चाहे इग्नियस रॉक से बना या सेडिमेंट्री रॉक से बना, किसी रॉक से बन सकता है। इग्नियस रॉक भी मेटामॉर्फोज हो सकता है और सेडिमेंट्री रॉक भी मेटामॉर्फोज हो सकता है। इनफैक्ट एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मेटामॉर्फिक रॉक भी दोबारा मेटामॉर्फोज हो सकता है और फिर दोबारा मेटामॉर्फिक रॉक बन सकता है, उसका स्ट्रक्चर फिर से चेंज हो जाएगा, ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, तो ये भी अभी पढ़ाऊंगा। तो रॉक जो है वो कभी हमेशा ओरिजिनल फॉर्म में नहीं रहता जिसमें वो प्रेजेंट में है, ठीक है, वो हमेशा चेंज होता रहता है। आगे बढ़ते हैं, रॉक साइकिल। अब ये रॉक साइकिल क्या है? Is the continuous process through which old rocks are transform into new ones. Simple सी बात है, रॉक साइकिल एक ऐसा प्रोसेस जिससे कि पुराने रॉक्स जो है वो नए रॉक्स में बदलते रहते हैं, उनकी फॉर्म जो है चेंज होती रहती है। यहाँ तक समझ आ गया I guess आपको। अब कहानी कहाँ से स्टार्ट होती है? कहानी स्टार्ट होती है मैग्मा से, समझ गए? मैग्मा से हमारी कहानी स्टार्ट होगी। मैग्मा निकला, सॉलिडिफिकेशन हुआ उसका मैग्मा का, वो बन गया हमारा इग्नियस रॉक। यहां तक I guess आपको समझ आ गया, ठीक है। अब वो इग्नियस रॉक जो है वो तीन डायरेक्शन, तीन जगह है उसके पास जाने के लिए। क्या? पहला तो यह है कि अगर मान लीजिए वो इग्नियस रॉक बना और बनते ही कोई टेक्टोनिक मूवमेंट हो गई, क्योंकि कोई इस तरीके का कुछ एंडोजेनिक कोई प्रोसेस से कोई मूवमेंट हो गई और वो फिर दोबारा नीचे पहुंच गया, ठीक है, धरती फट गई, फिर दोबारा नीचे चला गया, या सीधा समा गई धरती में। ऐसे ही होता है ना, है ना। डाइवर्जेंट बाउंड्री बन रही, ट्रेंच बनती है, रॉक नीचे जाना स्टार्ट कर देंगे एज वाले, वो फिर दोबारा चला गया। अब वो जो ट्रेंच पे जरूरत थोड़ी ना कि सेडिमेंट्री रॉक ही हो, जरूरत थोड़ी ना मेटामॉर्फिक रॉक ही हो, इग्नियस रॉक भी तो हो सकते हैं। तो इग्नियस रॉक फिर दोबारा से मैग्मा बन जाएगा, वापस यहीं पहुंच जाएगा, मेल्टिंग, मेल्ट होना स्टार्ट होगा और फिर दोबारा मैग्मा बन जाएगा। पहला केस ये है। दूसरा केस ये है कि डिन्यूडेशनल प्रोसेस के द्वारा, through the process, by the process of denudation, पढ़ा है मैंने डिन्यूडेशनल प्रोसेस क्या है, ठीक है, पिछली क्लास देख लीजिएगा। वेदरिंग और इरोजन होगा उसका, वेदरिंग इरोजन भी बता चुका हूं मैं क्या होता है, ठीक है। रॉक का अपनी जगह पर डिसइंटीग्रेट हो जाना वेदरिंग होता है, और रॉक का अपनी जगह से दूसरी जगह डिसइंटीग्रेट होकर के दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट हो जाना इरोजन होता है, ठीक है, पता है हमें। ये वेदरिंग और इरोजन हो गया। वेदरिंग और इरोजन के बाद वो सेडिमेंट्स बने। अब वो सेडिमेंट्स क्या हुए, लिथिफाई हुए, उनका लिथिफिकेशन हुआ, ठीक है। सेडिमेंट्स का एक के ऊपर एक परत जमना लेयर में, और फिर अपने ही वजन से वो पत्थर बन जाना, अपने वजन से ठोस बन जाएगा, पत्थर बन जाएगा अपने वजन से ही, उसको बोलते हैं लिथिफिकेशन। तो वो फिर सेडिमेंट्री रॉक में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, एक केस ही हो गया। अब तीसरा केस क्या है हमारे इग्नियस रॉक के पास कि ये ना मैग्मा बना, ना सेडिमेंट्री बना, ना सेडिमेंट्स बना, ये मेटामॉर्फिक बन गया। अब इसका मेटामॉर्फोज हो गया। कैसे बताया तो था, इग्नियस रॉक का मेटामॉर्फिज्म कैसे हो सकता है? या तो वो नीचे चला जाएगा, उसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, हीट ट्रांसफर हो जाएगा। देखिए नीचे जाने के बाद वो इग्नियस रॉक भी बन सकता है, अगर मेल्ट हो गया पूरा तो इग्नियस रॉक बन जाएगा। अगर उतना मेल्ट नहीं हो पाया जितना इग्नियस रॉक बनने के लिए जरूरी है, लेकिन उतना मेल्ट हो गया, उतना उसका टेम्परेचर हाई हो गया, उतना टेम्परेचर हाई नहीं हो पाया जितना कि वो मेल्ट होने के लिए चाहिए, लेकिन अब क्रस्ट के नीचे भी तो डेप्थ है ना बहुत सारी। मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे लावा है, यहाँ तक अगर कोई रॉक पहुंचेगा तो लावा बन जाएगा, लेकिन वो यहीं पे रुक गया, तो इसके ऊपर टेम्परेचर भी बढ़ेगा, इसके ऊपर प्रेशर भी बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी इसका श्रिंक होगा, है ना। तो इसके क्रिस्टल्स का क्रिस्टल का फॉर्मेशन चेंज हो जाएगा, अरेंजमेंट चेंज हो जाएगा, साइज चेंज हो जाएगा, यही तो है ना मिनरल से क्रिस्टल्स है, वही होगा। तो ये मेटामॉर्फिक रॉक बन जाएगा। एक तरीका और भी इग्नियस रॉक, इग्नियस रॉक का मेटामॉर्फिक रॉक बनने का, क्या? मान लीजिए हमारा वोल्केनो है, ठीक है, इसके ऊपर ये लावा निकला, ये ठंडा होकर रॉक बन गया, ठीक है, रॉक बन चुका इग्नियस रॉक तैयार है। अब क्या हुआ, फिर दोबारा लावा निकला, इसके ऊपर की ये लेयर है आई दोबारा इग्नियस रॉक की, उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, कॉन्टेक्ट मेटामॉर्फिज्म हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? लास्ट क्लास में पढ़ाया था कॉन्टेक्ट मेटामॉर्फिज्म हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो फिर दोबारा मेटामॉर्फ, यहाँ पे भी मेटामॉर्फोज हो सकता है ये, है ना। तो इग्नियस रॉक मेटामॉर्फिक रॉक में भी कन्वर्ट हो सकता है, इग्नियस में भी कन्वर्ट हो सकता है और सेडिमेंट्री में भी कन्वर्ट हो सकता है। तीनों समझाती हैं आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं हम, सपोज कि इग्नियस रॉक सेडिमेंट्री रॉक में कन्वर्ट हो गया। अब सेडिमेंट्री रॉक के पास तीन ऑप्शन है। पहला तो ये है कि अगर मान लीजिए सेडिमेंट्री रॉक कोई ऐसी जगह पर जहां पे कोई टेक्टोनिक मूवमेंट होती है और नीचे चला जाता है, तो वो बेचारा क्या होगा, वो मेल्ट हो जाएगा, समझ गए। तो मेल्ट होगा तो फिर दोबारा मैग्मा बनेगा और इग्नियस रॉक बन जाएगा, ठीक है। या वो मेटामॉर्फोज हो सकता है और मेटामॉर्फिक रॉक भी बन सकता है, सेडिमेंट्री रॉक। समझा दिया कैसे बनेगा, ठीक है, दोबारा बताने की जरूरत नहीं है। या वापस सेडिमेंट्री भी बन सकता है वो। अरे वेदरिंग और इरोजन तो किसी भी रॉक की हो सकती है ना, जरूरी थोड़ा ना कि इग्नियस रॉक की होगी या मेटामॉर्फिक की भी होगी। सेडिमेंट्री रॉक्स की भी मेटा वेदरिंग और इरोजन हो सकता है, उनके भी जो सेडिमेंट्स हैं वो ट्रांसफर होकर दूसरी जगह चले जाएंगे और फिर दोबारा एक और सेडिमेंट्री रॉक बन जाएगा। तो सेडिमेंट्री रॉक से भी सेडिमेंट्री रॉक बन सकता है। यहाँ पे ये सेडिमेंट्री रॉक के सेडिमेंटेशन होगा, फिर दोबारा इसका लिथिफिकेशन होगा, फिर ये सेडिमेंट्री रॉक बन जाएगा दूसरा, ठीक है। तो ये मेटामॉर्फिक भी बन सकता है, ये मैग्मा बनकर इग्नियस भी बन सकता है और सेडिमेंट्री रॉक भी दोबारा बन सकता है, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक की कहानी समझ आ गई। अब आ जाता है मेटामॉर्फिक रॉक में। मेटामॉर्फिक रॉक कैसे होगा? मेटामॉर्फिक रॉक मेल्ट भी हो सकता है, नीचे चला गया तो, ठीक है, इग्नियस रॉक में चेंज हो जाएगा ये। मेटामॉर्फिक रॉक सेडिमेंट में भी चेंज हो सकता है, इसका भी सेडिमेंटेशन हो सकता है through the process of weathering and erosion, है ना, डिन्यूडेशनल प्रोसेस वेदरिंग और इरोजन की वजह से। अगला चैप्टर इन्हीं सब चीजों के बारे में है, ठीक है। और सेडिमेंट्री रॉक भी बन सकता है और फिर से ये ये खुद में भी मेटामॉर्फोज हो सकता है दोबारा से, याद रखना इस बात का, मेटामॉर्फिक रॉक भी मेटामॉर्फोज हो सकता है, समझ रहे हैं? समझ लीजिए ऑलरेडी एग्जिस्टिंग यहाँ पे मेटामॉर्फिक रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक है ये, यहाँ पे ये नीचे चला गया, यहाँ पे, यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ गया, प्रेशर बढ़ गया, तो ये फिर दोबारा मेटामॉर्फिक हो जाएगा, ये भी दूसरे मेटामॉर्फिक रॉक में कन्वर्ट हो जाएगा। जब जीएस पढ़ाऊंगा और जीसी लोग पढ़ाऊंगा तो इनके सारे एग्जाम्पल्स भी दूंगा, कौन सा मेटामॉर्फिक रॉक कौन से सेडिमेंट्री या मेटामॉर्फिक रॉक में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। ये सब एग्जाम्पल लिखने पड़ेंगे आपको। तो I hope rock cycle आपको यहाँ तक समझ आ गई। अब ये कुछ बता रहा है कि किन कंडीशन में कौन सा रॉक क्या बनता है, NCERT में लिखा हुआ है, तो वो हमें पढ़ना है, तो इसलिए हम जंप करते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ, ठीक है। चलिए देखिए, अभी हमने रॉक साइकिल पढ़ी थ्रू the diagram. उस डायग्राम में, NCERT का डायग्राम है वो, उस डायग्राम में रॉक साइकिल के बारे में सब कुछ बता दिया, सब कुछ मैंने समझा भी दिया, कौन सा रॉक कैसे बनेगा, ठीक है, किसमें कन्वर्ट होगा, किस कंडीशन में, पहले ही समझाया, आज फिर समझा दिया, ठीक है। लेकिन सिर्फ डायग्राम से काम नहीं चलता, लिखना क्या एग्जाम में, है ना। तो उसके लिए क्या हम NCERT का कंटेंट पढ़ते हैं जो उसने ऑर्गेनाइज फॉर्म में बता रखा है कि कौन सा रॉक का क्या फॉर्मेशन होता है, अपनी लैंग्वेज में जो NCERT ने बताया हुआ है, ठीक है। तो वो एक बार देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है पढ़ना, ठीक है। टीचर ने जो क्लास में समझाया वो इसलिए होता है ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। लेकिन जो NCERT की लाइन्स है बहुत इंपॉर्टेंट है, उन पर ध्यान देना, एक एक लाइन पे ध्यान देना चाहिए। चलिए आइए, igneous rocks are primary rocks. Igneous rocks जो है वो प्राइमरी रॉक्स होते हैं, पता है हमें। And other rocks form from these rocks, और अदर रॉक्स जो हैं वो इन्हीं रॉक्स से बनते हैं। ये बात तो हमें पता है कि सबसे पहले इग्नियस रॉक्स ही बनते हैं, मैग्मा से इग्नियस रॉक ही बने थे, उसके बाद ही सेडिमेंट्री रॉक्स बने, उसके बाद ही मेटामॉर्फिक रॉक्स बने, या दोबारा जो इग्नियस रॉक्स बने वो भी उन्हीं रॉक्स से बने जो पहले बने होंगे स्टार्टिंग में, लावा जब आया होगा, ठीक है। अदर रॉक्स कौन कौन से हैं? सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक्स, वो भी उन्हीं इग्नियस रॉक्स से बनते हैं। समझ आ गई बात? चलिए आगे चलते हैं। Igneous rocks can be change into metamorphic rocks. Igneous rocks जो हैं वो मेटामॉर्फिक रॉक्स में चेंज हो सकते हैं। लास्ट क्लास में हम पढ़ चुके हैं कैसे, ठीक है। जब उनका प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर का चेंज आएगा किसी रॉक में, तो उसका स्ट्रक्चर जो है फिजिकल या केमिकल स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है और वो उसकी फॉर्म चेंज हो जाती है, मेटामॉर्फिक हो जाता है, उसको हम मेटामॉर्फिक रॉक बोलते हैं, ठीक है। समझ आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। The fragments derived out of derived out of igneous and metamorphic rocks. अब रॉक है, इग्नियस है या मेटामॉर्फिक रॉक है, अगर वो अर्थ क्रस्ट के ऊपर पड़ा हुआ है, सेडिमेंट्री भी हो सकता है, लेकिन सेडिमेंट्री के बारे में हम नेक्स्ट लाइन में पढ़ेंगे। अभी हम इग्नियस और मेटामॉर्फिक का देख रहे हैं कि वो फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट हुए, वो फ्रेगमेंट्स फिर सेडिमेंट्री रॉक में कन्वर्ट हो जाते हैं।
Metamorphic rocks form into sedimentary rocks. जो फ्रेगमेंट्स होते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से, वो सेडिमेंट्री रॉक्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये भी हमें पता है, ठीक है, पता हमें सब कुछ है, लेकिन NCERT की लैंग्वेज, NCERT की लैंग्वेज आपको पढ़नी है बार बार। यही आपको मेंस में, प्रीलिम्स में तो हेल्प करेगी करेगी, मेंस में भी यही आपको हेल्प करेगी। कहीं और से कुछ उठा के लिखने के अच्छा है NCERT की लाइनें लिख दो एक दो बीच में, अगर आपको कंटेंट याद नहीं आ रहा है तो, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स के जो सेडिमेंट्स हैं सेडिमेंट्री रॉक्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, ये तो समझ आ गया। इसके अलावा सेडिमेंट्री रॉक खुद भी सेडिमेंट्री रॉक्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। Themselves can come into fragments. Sedimentary rocks भी फ्रेगमेंट्स में टर्न हो सकते हैं। कैसे होंगे? वेदरिंग इरोजन से, है ना, erosional process. And the fragments can be a source for formation of sedimentary rocks. और उन वो जो फ्रेगमेंट्स हैं वो सोर्स हो सकते हैं नया सेडिमेंट्री रॉक बनने के। सेडिमेंट्री रॉक से भी दोबारा एक नया सेडिमेंट्री रॉक बन सकता है। ये बात यहाँ तक क्लियर हो गई, ठीक है, इतना समझ आ गया। स्क्रीनशॉट लेना चाहिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वैसे तो NCERT का ही है सब कुछ, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट पार्ट पे। चलिए अब क्या कह रहा है ये, ये क्रस्टल रॉक्स जो हैं, क्रस्टल रॉक्स कोई भी हो सकते हैं, इग्नियस भी हो सकते हैं, मेटामॉर्फिक भी हो सकते हैं और सेडिमेंट्री भी हो सकते हैं। क्रस्ट पे तो कोई भी रॉक हो सकता है, है ना। क्रस्टल रॉक्स का मतलब जो रॉक्स क्रस्ट पे मिलते हैं। क्रस्ट भी दो तरह की होती है, ओशियानिक और कॉन्टिनेंटल। ओशियानिक क्रस्ट में भी तीनों टाइप के रॉक्स मिलते हैं और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के ऊपर भी तीनों टाइप के रॉक्स मिलते हैं। समझ आ रहा है? तो क्रस्टल रॉक्स जो होते हैं, once form may be carried down, एक बार वो बन गए, ठीक है। अब सपोज कीजिए क्रस्ट है, ये क्रस्ट है, इसके ऊपर इग्नियस रॉक्स भी है, कहीं मेटामॉर्फिक रॉक्स भी है, कहीं पे सेडिमेंट्री रॉक्स भी है, ठीक है। अब बनने के बाद ये दोबारा से फिर <coughs> they are carried down into the mantle, ये फिर दोबारा मेंटल में चले गए। मेंटल मतलब इंटीरियर ऑफ the earth. कैसे जाएंगे ये बताएंगे, ठीक है। Through the process, through subduction process, यहाँ पे सबडक्शन है, सबडक्शन प्रोसेस। सबडक्शन प्रोसेस क्या होता है? पार्ट्स और whole crust, whole of crustal plates going down the under, going down under another in zones of plate convergence. ये दो प्लेट्स हैं, ये दो प्लेट्स हैं, ये टकराई, इसको कन्वर्जेंस बोल, बोलेंगे। एक प्लेट जो है, जो बाहरी वाली होगी, दूसरी प्लेट के नीचे चली जाती है, कुछ हिस्सा भी उसका नीचे जा सकता है, पूरी की पूरी भी नीचे जा सकती है, ठीक है।
ठीक है, तो क्या पे थे हम, दो प्लेट्स है, दोनों आई यहाँ पे पास में एक दूसरे की तरफ बढ़ रही है, इसको हम कन्वर्जेंस जोन बोलेंगे। अब जो भारी वाली प्लेट है जब ये दोनों टकराएँगी तो वो नीचे जाएगी, इसका कुछ हिस्सा भी नीचे जा सकता है या पूरी की पूरी भी नीचे जा सकती है। ठीक है, सपोज की जितनी नीचे चलेगी तो ये रॉक तो नीचे पहुँच गया मेंटल में, यहाँ पे जो रॉक्स थे वो सेडिमेंट्री भी हो सकते हैं, इग्नियस भी हो सकते हैं, मेटामॉर्फिक भी हो सकते हैं। यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है कि वो जो रॉक्स है वो मेल्ट हो जाएँगे, फिर दोबारा मैग्मा बन जाएँगे और वो मैग्मा फिर दोबारा इग्नियस रॉक में कन्वर्ट हो सकता है कभी, जब कभी निकलेगा। ठीक है, चलिए क्या कह रहा है, डाउन अंदर in another zone of plate, zone of plate convergence and the same melt down, और सेम मतलब वही रॉक जो मेल्ट डाउन हो जाएँगे due to increase in temperature in the interior. Interior में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो रॉक्स जो है वो सबडक्शन जोन में नीचे जाएँगे और मेल्ट हो जाएँगे and turn into molten magma, और मोल्टन मैग्मा में कन्वर्ट हो जाएँगे। ये सब पढ़ी हुई चीज़ें आपकी, नया कुछ नहीं है। ठीक है, the original source for igneous rock, और वो मोल्टन मैग्मा क्या होता है, ओरिजिनल सोर्स होता है इग्नियस रॉक्स के लिए। इग्नियस रॉक्स मोल्टन मैग्मा से ही बनता है, वही मैग्मा आपका भी नेक्स्ट टाइम किसी और डाइवर्जिंग, डाइवर्जिंग बाउंड्री से बाहर निकलेगा, ठीक है, और फिर दोबारा इग्नियस रॉक में कन्वर्ट होगा। वो इग्नियस रॉक मेटामॉर्फिक या सेडिमेंट्री या इग्नियस रॉक में कन्वर्ट होगा और फिर दोबारा रॉक साइकिल स्टार्ट हो जाएगी। इसी तरीके से हमारी अर्थ पे रॉक साइकिल स्टार्टिंग से लेकर अब तक चल रही है और आगे भी चलती रहेगी। ठीक है, तो ये आपका यहाँ तक क्लियर हो गया, ये चैप्टर आपका खत्म हो चुका है। नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा वो हमारा है, अ, जियोमॉर्फिक प्रोसेस के बारे में, सिक्स चैप्टर है हमारा जियोमॉर्फिक प्रोसेस के बारे में। अगली क्लास जो होगी वो इस चैप्टर पर होगी। Minerals एंड रॉक्स का जो चैप्टर है वो खत्म हो चुका है, उसके सारे टॉपिक खत्म हो गए। आपने अगर कोई वीडियो नहीं देखी तो पुरानी देख लीजिएगा। कुछ समझ नहीं आया है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं दोबारा से पढ़ा दूँगा। और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना है। Thank you.